हेलो लर्नर्स, कैसे हैं आप सब? सो गाइस, स्वागत है बच्चे आप सभी का Tyaari JRf की सीरीज़ के अंदर। और एक बहुत ही अहम मुद्दा रहता है कि इंडियन इकोनॉमी के अंदर हम क्या पढ़े क्या ना पढ़े, इतना सारा वास्ट सिलेबस है, क्या आएगा क्या नहीं आएगा। तो I am gonna telling you with the proof कि every time the same questions are gonna to be repeating. जो जो टॉपिक्स मैं आप लोगों को बताऊंगी उसी में से आपको सवाल अक्सर देखने के लिए मिलते हैं और उसी में से आ रहे हैं। देखिए, if I talk about the Indian economy, तो इंडियन इकोनॉमी को बच्चे आपने कैसे समझना है? इंडियन इकोनॉमी को आपने कुछ इस तरीके से समझना है that you need to do the all the current events which is happening into our economy. उन इवेंट्स को बच्चे हमने कवर करना होता है जो हमारी इकोनॉमी के अंदर हाल ही में हुए हैं। तो आप लोगों को पता है कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट हमारा रहा है, सरकार की तरफ से जो पैकेज दिया गया है वो है Atamnirbhar Bharat का। और Atamnirbhar Bharat के अंदर there was, uh, basically इसके अंदर हमारा कुछ क्राइटेरियाज वगैरह सेट करे गए थे। पूरा वैसे मैंने पूरा लेक्चर भी डाला हुआ है Atamnirbhar Bharat के ऊपर अलग से, जिसके अंदर सारा डिटेल वर्जन आपको दे रखा है। अगर आप स्टडी करना चाहें तो वो भी आप स्टडी करना चाह कर सकते हैं। अभी मैं शॉर्ट में आपको बता देती हूँ। अ, देखिए इसके अंदर there is a one topic of the revised definition, ठीक है ना। तो मोदी जी द्वारा यहाँ पे क्या किया गया है, MSMEs। MSMEs क्या होते हैं हमारे जो micro small and medium enterprises हैं, ठीक है ना। तो micro micro small and medium enterprises के लिए जो है what they have done, they have set the limit. अच्छा, मैं आपको पहले वो एक डिटेल वाला भी मैं आपको दिखा देती हूँ, ठीक है। So guys, if you want to study पूरा, अगर आपने Atamnirbhar Bharat पढ़ना है तो ऑलरेडी मैंने इसको यूट्यूब पे करवा रखा है। What you have to do, just write the Tanya Bhatia and Atamnirbhar Bharat. तो जैसे ही आप जाएंगे यहाँ पे आपको आ, मतलब you just have to go to the videos वगैरह में आप जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे आपको मेरा क्लास मिल जाएगा, ठीक है। साथ में इसके आप एक चीज़ और टाइप कर देना, Atamnirbhar Bharat अनअकैडमी, ठीक है, ये भी आप टाइप कर दीजिएगा। ये देखिए टॉपिक you can't miss, तो ये क्लास आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। पूरा फुल जो है डिटेल वर्जन मैंने इसमें करवाया हुआ है। अभी के लिए जो मैं फोकस कर रही हूँ वो मैं क्या फोकस कर रही हूँ अभी, देखिए मेरा जो मेन ये था MSMEs के बारे में बच्चे हम लोग पढ़ाई करेंगे, जो micro small and medium enterprises की डेफिनेशन को चेंज किया गया है, ठीक है। So it is very very important, very important economic, Indian economic में जो हमारा ये हुआ है, तो उसके बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। और स्टडी के साथ ही I just make sure कि आप उसको याद भी कर लो ताकि आपको एग्जाम तक दोबारा उसको देखने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है ना। So let me show you, Atam wait Atamnirbhar Nirbhar. Yes so this we have the Ayushman Bharat. आपको दिखाती हूँ मैं। I just move to that slide again ठीक है, थोड़ा सा इधर उधर हो गया है। एक्चुअली हमने थोड़ा सा नया सेटअप लगाया तो मैं भी अभी आपके साथ साथ ही याद ही कर रही हूँ उसको भी। <laughs> मैं भी सीख ही रही हूँ। सो गाइस here अरे यार, बड़ा समस्या है इसके अंदर तो। एक होता है ना, अपने आले की आदत पड़ी होती है, फिर आए एकदम छोड़ के जब हम नए पे आते हैं तो फिर ऐसे ही होता है उस टाइम के ऊपर। When we come to something new तो इसी तरीके की चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती है, ये रहा। हम्म तो इसके अंदर देखिए, जो हमारी एग्जिस्टिंग MSMEs की डेफिनेशन थी तो एग्जिस्टिंग में बच्चे हमारे पास क्या क्या था? एग्जिस्टिंग में पहले होता था हमारा मैन्युफैक्चरिंग अगर एंटरप्राइज है तो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर आप लोगों का माइक्रो में if someone is investing less than twenty five lakh तो लेस देन 25 लाख वाला हमारा माई इसमें आ जाता था, माइक्रो में आ जाता था, ठीक है। सर्विस एंटरप्राइजेस मतलब अच्छा ये तो हमारी हाँ एग्जिस्टिंग है ना। सर्विस एंटरप्राइजेस में अगर इन्वेस्टमेंट 10 लाख से नीचे होती थी तो हम उसको माइक्रो में यानी कि सबसे छोटे स्मॉल, माइक्रो का मतलब ही होता है सूक्ष्म, ठीक है। माइक्रो का मतलब ही क्या है, माइक्रो का मतलब ही होता है सूक्ष्म, स्मॉल वाला हमारा यहाँ पे। अच्छा उसके बाद मतलब स्मॉल से भी एक होता है ना, स्मॉल तो मतलब होता है छोटा, स्मॉल से भी जो उससे भी छोटा है तो वो हमारा सूक्ष्म होता है। फिर है बच्चे हमारा स्मॉल, तो स्मॉल में हमारा क्या होता था, स्मॉल में आप यहाँ पे देखिए इन्वेस्टमेंट है हमारी, कितनी इन्वेस्टमेंट है हमारी यहाँ पे पाँच करोड़ रुपए तक की इन्वेस्टमेंट अगर रहती है मैन्युफैक्चरिंग में तो उसको हम स्मॉल में डालते थे। सर्विस में यही इन्वेस्टमेंट अगर दो करोड़ तक की हो जाती है तो फिर हम इसको यहाँ पे सर्विस एंटरप्राइजेस में डाला करते थे, क्योंकि एग्जिस्टिंग एग्जिस्टिंग मतलब जो पहले से ही हुआ करता था। Okay, then we are coming into this medium. Medium में बच्चे क्या होता है, मीडियम के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है that is gonna to be दस करोड़ की, और जो इन्वेस्टमेंट है वो कितनी होती थी, वो होती थी हमारी पाँच करोड़ तक की हमारी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर ये करी जाती थी, right. So this were the existing जो पुरानी थी। अब देखो जरा नए पे नज़र डालो, नए पे क्या क्या है बच्चे। तो नए पे एक बात तो पहले ये समझो, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस को उन्होंने इकट्ठा कर दिया। देखो मैन्युफैक्चर का मतलब क्या होता है, जब हम आ, कुछ मान लो कोई आ, मशीन प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो वो सारा आपका इसके अंदर आता है। और सर्विस तो आप जानते ही है, that is our service sector, फिर चाहे वो टीचिंग हो चाहे फिर वो डॉक्टर से रिलेटेड हो, कुछ भी हो, सारा उसके अंदर आएगा आएगा। तो इन्वेस्टमेंट अगर एक करोड़ की है और साथ में है बच्चे इसका टर्नओवर, ठीक है ना, इन्वेस्टमेंट अगर एक करोड़ की हो रही है और टर्नओवर कितना दे रखा है जी आप लोगों को, टर्नओवर बच्चे इसमें दे रखा है, they have given you with the टर्नओवर लिमिट तो टर्नओवर लिमिट होती है हमारी कितनी? पाँच करोड़, ठीक है ना? अब what is this turnover turnover हमारा है क्या? देखिए टर्नओवर का मतलब होता है, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो टर्नओवर का मतलब होता है कि the amount of business that a company does in a particular period of time तो हमने जो है कितने का बिज़नेस करा है, ठीक है ना? तो ये हमारा क्या होता है that is gonna to be the turnover एक पीरियड ऑफ़ टाइम के अंदर हम लोगों ने यहाँ पे ये कितना करा है बिज़नेस हमने कितने का करा है, ये हमारा टर्नओवर है। लेकिन अगर आप कहो टर्नओवर का मतलब प्रॉफिट है तो वो बिल्कुल गलत होगा। प्रॉफिट के लिए तो बच्चे, अरे यार मेरा भी दिमाग खराब हो गया है। मैंने पेन टैप पकड़ा हुआ है I was saying कि वर्क क्यों नहीं कर रहा? आई पेन नहीं पकड़ा, पेन टैप पकड़ा हुआ है, क्योंकि पुराने की आदत ज़्यादा है ना, अभी भी नए वाला आ नहीं रहा। हाँ तो मैं आपको बताई थी टर्नओवर के लिए बच्चे क्या करना पड़ेगा? टर्नओवर के लिए ना आपको उसमें से जो भी मतलब बेसिकली टर्नओवर का मतलब तो हो गया हमारा, टर्नओवर का मतलब क्या है कि हमने कितने का एक पर्टिकुलर टाइम में हमने कितने का बिज़नेस करा, है ना? अब इसमें से जब आप एक्सपेंडिचर को माइनस करते हो तो वो फिर हमारे पास प्रॉफिट निकल कर आता है। So profit is basically a different criteria और ये जो हमारा टर्नओवर है, टर्नओवर सिंपल मीन्स क्या है? सिंपल इसका मतलब होता है बिज़नेस हम लोग यहाँ पे लेके चलते हैं, ठीक है ना? अच्छा स्मॉल में देखो, स्मॉल में क्या करा इन्होंने? देखो मैं सीधी सी बात बताऊँगी, माइक्रो और स्मॉल में जाने के लिए इन्होंने क्या करा, एक एक जीरो लगा दिया है, एक का दस करोड़ और पाँच का पचास करोड़, ठीक है ना? तो एक एक जीरो आपने सेट कर देनी है, एक के साथ दस करोड़ लग जाएगा और पाँच के साथ हमारा यहाँ पे पचास करोड़ वाला, पचास करोड़ वाला हमारा सेटअप हो जाएगा। Then it will be turn out into the small वाले में आप लोगों का यहाँ पर ये आ जाएगा। ओके, अच्छा उसके बाद what they are doing here, और यहाँ पे इन्होंने क्या करा है, और इसके बाद ये देखिए यहाँ पे मीडियम पे जाने के लिए उन्होंने क्या करा है, मीडियम पे जाने के लिए यहाँ पे आप लोगों का दस का बना दिया है बीस और पचास का बना दिया है इन्होंने, थोड़ा सा मैं हट के दिखा देती हूँ, पचास का बन गया भाई, सौ करोड़ बन गया है नए वाले के हिसाब से जो हमारा Atamnirbhar Bharat के अंदर न्यू क्राइटेरिया है, तो उसके अंदर टर्नओवर कितना है जी, टर्नओवर है उसके अंदर लगभग सौ करोड़ का टर्नओवर आप लोगों को यहाँ पर ये देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। सो इन शॉर्ट अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि मीडियम के लिए इन्होंने क्या करा, डबल करा। देखो ऐसे आप अपने दिमाग में बसा सकते हो, सिर्फ माइक्रो याद कर लो। माइक्रो का कितना है, एक और पाँच, स्मॉल बनाने के लिए एक जीरो लगा लेनी है, दस और पचास। मीडियम बनाने के लिए मल्टीप्लाई बाय टू, तो ten multiply by two twenty, fifty multiply by two hundred crore. मतलब this is the basically I think this is the मतलब एक आसान तरीका कह लो या मेरी तरफ से आप चीट कोड कह लो, ठीक है, जो मर्जी कह लीजिए। सिर्फ एक और पाँच का याद कर लो, आप याद करो वन इस टू फाइव, तो स्मॉल में जब हम जा रहे हैं तो हमने एक एक जीरो लगा दी, दस और फिफ्टी, ठीक है ना। और जब मीडियम में आप आ गए तो मीडियम में आपने इसी का मल्टीप्लाई बाय टू है, तो मल्टीप्लाई बाय टू कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय टू हो जाएगा आप लोगों का ट्वेंटी और हंड्रेड, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पे इसको चीज़ों को यहाँ पे हमने अपना यहाँ पे आ, करा है। That was the revised MSME criteria. Okay, तो रिवाइज को ही याद करना ज़रूरी है क्योंकि देखो जो भी कोई बंदा पूछता है लेटेस्ट ही पूछ चीज़ पूछता है, नई चीज़ें नई चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं, तो इस तरीके से आप यहाँ पे इसे इधर अपना करेंगे। ओके, अब यहाँ पे देखो इतना समझ आ गया आपको। Now let me tell you the question कि सवाल किस तरीके से आपसे एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। ये तो मैंने आपको बता दिया कि कैसे आपने करना है। Now here we are into this, ये देखो बच्चे, so below are the some of the features of the micro small and medium enterprises MSMEs in India. और ये कुछ इन्होंने ऑप्शंस आपको यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है ना। फिर जैसे मैंने आपको बताया एनटीए का न्यू क्राइटेरिया है जो इस तरीके से ऑप्शन बना के पूछता है। तो चलिए देखते हैं आप कौन कौन सा सही है कौन सा नहीं है। Revised definition of M M M S M Es was brought in the July 2020। जुलाई 2020 में इनकी रिवाइज डेफिनेशन आई है, ठीक है। ये इसने फर्स्ट ऑप्शन दे रखे हैं, चलो इसको हम बाद में देखेंगे। In this definition turnover level limit varied between the service and the manufacturing. बिल्कुल भी नहीं, जो नई वाली रिवाइज आई है इस परिभाषा में सेवा और विनिर्माण उद्यमों के बीच कारोबार की सीमा भिन्न तो हुई नहीं है, उल्टा हम लोगों ने क्या करा, हमने मर्ज कर दिया। पहले वाले के अंदर भिन्न थी, पहले वाले में इट वाज डिफरेंट, लेकिन बाद में उसको क्या करा गया है, बाद में बच्चे उसको उल्टा मर्ज करने की कोशिश करी गई है। तो मर्ज करने की कोशिश करी गई तो बी तो आपका गलत हो गया, ठीक है। देखो मैं हमेशा कहती हूँ अपने बच्चों को यूज़ एलिमिनेशन मेथड, आधा क्वेश्चन तो वैसे ही सॉल्व हो जाता है। अब देखो बी नहीं हो सकता तो फोर्थ ऑप्शन तो हमारा यहाँ पे गया, ठीक है जी। चलो और देखते हैं हम। In the revise definition turnover limit for the enterprise was rupees fifty crore. तो आप अपने दिमाग में चार्ट बना लो। माइक्रो का आपने कितना पढ़ा था, एक और पाँच। स्मॉल में हमने क्या करा था, दस और पचास। फिर उसके बाद जो हमारी मीडियम आई थी, मीडियम में मैंने बोला था मल्टीप्लाई बाय टू कर देना, तो मल्टीप्लाई बाय टू यानी कि ट्वेंटी और हंड्रेड, ठीक है। ऐसे चार्ट बना लिया करो जब भी आप बेसिकली स्टडी करते हो, नोट्स बने ना बने लेकिन दिमाग में नोट्स ज़रूर बनने चाहिए। अगर आपके ब्रेन में, अगर आपके दिमाग में नोट्स बन गए तो फिर तो चिंता की कोई बात ही नहीं है, तो चक दे फट्टे वाली बात हो जानी है, हैं? तो अब देखो in this revise definition turnover limit for small enterprises पचास करोड़ इसने दे रखे है, बिल्कुल सही है। सी वाला आपका यहाँ पे सही हो गया क्योंकि हमारे चार्ट के हिसाब से ये हमारा मैच हो रहा है, ठीक है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे इसने हम लोग अपनी चेक कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अब ये मैच हो गया, कौन सा सही है, सी वाला सही है।
सी वाला सही है। तो इसका मतलब थर्ड ऑप्शन भी नहीं हो सकता और फर्स्ट भी नहीं हो सकता, तो राइट आंसर आपको मिल गया ए सी डी। देखो मैंने पूरा चेक भी नहीं किया, सिर्फ I am using elimination method, जिस पे मुझे फुल कॉन्फिडेंस है, जिस पे मेरे को देखो लगता है कि हाँ भाई ये तो सही होगा ही होगा और कोई सही होना हो उसको सही करो। जिस पे मुझे लगता है आंखें बंद करे अरे यार ये तो गलत होगा ही होगा, ये कभी सही हो ही नहीं सकता, उसको गलत करो। तो ऐसा आपका गलत करने से जो है आपके आधे ऑप्शन वैसे सही हो जाएंगे। अब देखो बाकी का मैं आपको पढ़ा रही हूँ, ए सी डी है ना हमारा, हाँ तो बिल्कुल जुलाई 2020 में आप लोगों का जब वो कोविड टाइम हमारा चल रहा था तो तब हम इस डेफिनेशन को जो है रिवाइज वाले में हम लेकर आए हैं। अच्छा उसके बाद ये देखो, in this revise investment limit in plant machinery और इक्विपमेंट फॉर मीडियम एंटरप्राइजेस, मीडियम का 50 करोड़ दे रखा है, ठीक है ना, 50 crore they have given for the किसके लिए, मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए इन्होंने investment limit in plant machinery. अच्छा हाँ, तो इन्वेस्टमेंट लिमिट इन किसमें बोला है इसने, स्मॉल में मीडियम में बोला है, हम्म, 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 हम्म। ठीक है, करेक्ट आंसर आपको बताने थे ना, हाँ। और okay, investment limit in the plant and machinery और equipment for the medium enterprises was, तो आप लोगों का यहाँ पे plant and machinery and the equipment में कौन सा पूछ रहा है, ये प्लांट एंड मशीनरी मीडियम में पूछ रहा है, तो मीडियम में लगभग हमारा 50 करोड़ और दूसरा कितना है, एक मिनट, ए सी डी दूसरा में है in the revise investment, in the revise investment rupees fifty crore in the revised uh, definition investment limit plant and machinery और equipment for medium enterprises was कितना, 5 करोड़। तो मेरे हिसाब से तो इसका ए और सी सही होना चाहिए, डी तो नहीं होना चाहिए। I think इसमें डी ऑप्शन नहीं आएगा, ये गलत दे रखे है, ठीक है, डी नहीं होगा, सिर्फ ए एंड सी था सेकंड ऑप्शन में, there was only A and C option, तो उसी के हिसाब से आपका सही जवाब ए एंड सी हो जाएगा। तो देखो मैं आपको बता रही थी इस तरीके के क्वेश्चंस जो है, मतलब if I talk about the Indian economy, Indian economy के दायरे में आपको सिर्फ मैं कुछ कुछ चीज़ें बता रही हूँ, वो आप कवर कर लो, आपका काम हो जाएगा। देखो एक तो गवर्नमेंट स्कीम्स, ठीक है, उसके बाद आपका फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन, करंट का हमारा 2023-24 का बजट, ठीक है, जो अभी चल रहा है, और Atamnirbhar Bharat तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट इवेंट है ये, जीएसटी, सेंसस, ये सब टॉपिक्स अगर आप कवर कर लेते हो तो आपका इंडियन इकोनॉमी बड़े आराम से कवर हो जाएगा। और वैसे भी देखो अगर कुछ करंट में हो रहा है तो वैसे भी इकोनॉमिक्स वाले बच्चों को तो पता ही होना चाहिए, अगर इकोनॉमिक्स वालों को नहीं पता होगा तो और किसी को ही पता होगा, है ना। So it's very necessary, you should know. अच्छा दूसरी चीज़ बच्चे आपने ये करनी है, I hope you like this video, आपने इसे एंजॉय किया होगा। भाई सीधा जाना गूगल पे सर्च करना तान्या इकॉन, तो जैसे आप तान्या इकॉन सर्च करेंगे ठीक है ना? Tanya Econ Academy सर्च करेंगे तो इस तरीके से आपको मेरा सारा प्रोफाइल जो है यहाँ पे इस तरीके से आपको ओपन हो जाएगा। This is my YouTube channel. तो यहाँ पे बड़ी सारी वीडियोस हमारी फ्री डली हुई हैं सारी की सारी। यहाँ पे शॉर्ट्स में भी बहुत कुछ डलता है। इधर से ही आपको मेरी अनअकैडमी की प्रोफाइल मिल जाएगी। अगर आप पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें आपका पेपर वन भी हो, पेपर टू भी हो, तो मेरा तलवीर के साथ फिर से नया बैच आ रहा है ग्यारह तारीख से, इलेवेंथ ऑफ मई से new batch is gonna to be come, तो इसे आप ज्वाइन कर सकते हो। तान्या लाइव आप कोड अप्लाई कर देगा कर दीजिएगा, जिससे आप लोगों को additional thirty five percent, forty percent, twenty percent जो भी डिस्काउंट उस टाइम पे चल रहा होगा मिल जाएगा। मेरा कोड लगाने से आपको एज अ पर्सनल मेंटोर मैं गाइड भी करूँगी, पेपर वन आपको फ्री भी मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको इंडियन इकोनॉमी की जो किताब है वो तान्या मैम की तरफ से मिलेगी, बिल्कुल फ्री गिफ्ट की तरह आपको यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है ना। अच्छा, इसी चैनल पे जाओगे तो इसी पे ही भाई अपना टेलीग्राम भी यही है, तो यहीं से आप अपना हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि डेली की जो क्लास का शेड्यूल है वो मैं यहाँ पे शेयर करती रहती हूँ, ठीक है। ताकि देखो मेरा बस इतना सही रहता है कि किसी भी बच्चे का किसी भी तरीके से नुकसान ना हो, ठीक है। तो ये हम लोग यहाँ पे सारा अपना इधर आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और गाइस मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। मैं क्या करूँगी अपने चैनल पे मैं एक बेसिकली प्लेलिस्ट बना दूँगी कि इंडियन इकोनॉमी में आपने क्या क्या ज़रूरी ज़रूरी चीज़ें पढ़नी है जिसमें आपका काम हो जाएगा। तो एक ही में आपको सारी वीडियो मिल जाएगी। प्लेलिस्ट आपने कैसे एक्सेस करनी है, देखो यहाँ पे जाओगे ना प्लेलिस्ट, यहाँ पर मैंने Tyaari JRf की बना रखी है, mathematical economics, statistics and econometrics, इन सब चीज़ों के लिए। यहीं पे मैं आपको एक इंडियन इकोनॉमी की भी मेरे ख्याल बनी होगी ज़रूर। ये देखो, एक तो ये रहा इंडियन इकोनॉमी कौन बनेगा शास्त्री, तो छोटे छोटे से मैं वो की पॉइंट्स बच्चों से पूछती रहती हूँ ताकि उनको आ, आ, जो है छोटे छोटे उसमें भी काफ़ी कुछ आपका कवर हो जाए। ये देखो, ये हमारी इंडियन इकोनॉमी की प्लेलिस्ट ऑलरेडी इसमें बनी हुई है, तो इसी में मैं इन वीडियोस को और ज़्यादा ऐड कर दूँगी ताकि आपका जो है काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं यहाँ से आपकी कवर हो जाएंगी, ठीक है ना। सो गाइस चलिए मिलते हैं अब आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर मुलाकात करेंगे। वो बाय, टेक केयर। रोज़ का जो अपना टाइम है साढ़े चार बजे मैं अनअकैडमी पे स्पेशल क्लास लेती हूँ, रोज़ मैं वहाँ पे लाइव आती हूँ। देन आफ्टर दैट रात को अपना साढ़े ग्यारह बजे यूट्यूब पे भी लाइव होता है, तो दोनों क्लासेस को आप ज़रूर ज्वाइन किया कीजिए। Thank you, bye bye and take care to all of you.